नमस्कार, DevotionalKart के इस यूट्यूब वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे श्री यंत्रम के बारे में। Shri yantra को यंत्रों का राजा माना गया दोस्तों, साथ ही साथ माता लक्ष्मी का महायंत्र भी इस यंत्र को माना गया है। वास्तुशास्त्र में भी इस यंत्र का बहुत महत्व है। इसे बताया जाता है कि ये सीधा cosmic energies से आपको जोड़ता है, दैवीय कृपा को सीधा सीधा आपके घर में ये लाता है। अब बात कर लेते हैं इस यंत्र के अन्य महत्व के बारे में। सबसे बड़ा महत्व तो यह है दोस्तों कि माता लक्ष्मी का महायंत्र है। यदि आप चाहते हैं कोई ऐसा स्रोत जो माता लक्ष्मी को सीधा प्रसन्न करे, तो इस यंत्र को आप अपने ऑफिस में या अपने दुकान में, अपनी फैक्ट्री में या अपने घर में ज़रूर स्थापित कीजिए और माता लक्ष्मी की आराधना कीजिए। उनकी सीधी कृपा आपको इस यंत्र द्वारा प्राप्त होनी आरंभ हो जाती है। दूसरा ये है दोस्तों, ये यंत्र आपके रक्षा कवच के रूप में भी काम करता है। आपको विपत्तियों से बचाता है, आपके परिवार को विपत्तियों से बचाता है, आपके घर में समस्त प्रकार की सुख समृद्धि सौभाग्य को ये आकर्षित करता है। इस यंत्र को स्थापित करना बहुत आसान है। इसको ईशान कोण में आपको रखना है। ईशान कोण यानी उत्तर पूर्वी दिशा की ओर रखना है, कोने में रखना है और अपना मुख आप पूर्व की तरफ रखें जब ये आप इस यंत्र को स्थापित कर रहे हो। एक लाल कपड़ा बिछा के आप इस यंत्र को रख सकते हैं। बीज मंत्र जो होता है वो होता है ओम ह्रीम श्रीम नमः या ओम महालक्ष्मी नमः का जाप आप कर सकते हैं कमल गट्टे की माला द्वारा। विधि पूर्वक स्थापित करने के बाद आप इसका नियमित, आप जैसे रोज सुबह अपने इष्ट देव की आराधना करते हैं या अन्य, अन्य दैवीय शक्तियों की आराधना करते हैं, वैसे ही इस यंत्र की आप यथासंभव जैसा भी हो सके पूर्ण श्रद्धा के साथ इसकी पूजा अर्चना कीजिए और इसके अनुकूल प्रभाव को जल्द प्राप्त करना आप आरंभ कर देंगे। ये यंत्र आपके और आपके पूरे परिवार की सुख समृद्धि के लिए है, आप इसको जरूर अपनाएं। DevotionalKart द्वारा ये यंत्र सिद्ध करवा के आपको प्रदान किया जा सकता है। आ, खरीदने के लिए लिंक जो है वो हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप वहां क्लिक करके ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। इस यंत्र से जुड़ा हुआ कोई भी प्रश्न है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए या आप हमें डायरेक्ट संपर्क भी कर सकते हैं। वास्तु, फेंगशुई और पूजा पाठ से जुड़ी हुई सामग्रियों का हम प्रोडक्ट्स का जो रिव्यू है, उन उनके बारे में जो जानकारी है वो हम अक्सर हम डालते रहते हैं, तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। यदि इस वीडियो से आपको कोई जानकारी मिली है तो आप हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।